इस वीडिये हम बात करने जा रहे हैं रेगुलर वीडियोज आपके लिए आ रहे हैं तो यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करके लाइकन दबा दीजे जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी तो पहले बात करते हैं बेंगलोर बुल्स की यहाँ पर 11 मुकाबले टीम खेल चुकी है सिर्फ 4 मुकाबले जीती है और कर्रेंटली जो है आठ भी पोजिशन पर है राइट कॉर्णर पर यहाँ पर सौरब नांदल खेलते हैं पिछले कुछ मैच में काफी अच्छे टच में नज़र आ रहे है 86.4, 89, 68, उससे पहले 12, 120, 93 तो काफी अच्छे फॉर्म में है इंपोर्टन प्लेयर रहेंगे और कैप्टन वाइस कैप्टन की भी चॉइस बन सकते है स्मॉल लीगो चाहे ग्रैंड लीगो अमन की बात करें लेफ्ट कॉर्णर पर खेल रहे हैं इस सीजन प्लेयर अच्छा है बट इस सीजन उतनी अच्छी फॉर्म इन की नजर नहीं आई अगर आप देखें किसी भी मैच में 100 पॉइंट सीनों नहीं दिया है 53, 22, 53, 15, माइनस 7, 70, 57 बट कॉर्णर पर खेलते हैं और अच्छा कर सकते हैं तो यहाँ पर प्लेयर अच्छा है आप ट्राइक कर सकते हैं स्मॉल लीग में अदरवाइस ग्रैंड लीग के लिए काफी अच्छी आप्शन रहेंगे विशाल लाथर है विशाल लाथर की बात करें लेफ्ट कवर पर खेलते हैं लेकिन अगेन इतना अच्छा सीजन नहीं गया बीच बीच में कुछ माचिस काफी अच्छा हैं जैसे ये एक मैच आ गया ठेतर आ गया कि ये नब्बे वाला आ गया था तो आप इन्हें ग्रैंड लीग में ट्राइ कर सकते हो स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे इतना कोई खास नहीं रहा है पांच जो है इक्यावन आठ बावन जीरो पांच उनस्तिस तो फेल हुएं अजब इस पचास के आफ़ पांच पॉइंट्स देते हैं ग्रैंड लीग में ट्राइ कर सकते हैं और स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे बरत हुड़ा इस टीम के लिए में रेडर है लेकिन अगेन बहुत अच्छा सीजन नहीं जा रहा है अट्थाइस बावन पैतेस छपपन माइनस बाराज चेटर एक सो पांच चुराणवे तिराणवे स्टार्टिंग वड़ी अच्छी ती हैं तक लेकिन एक बार वो माइनस पॉइंट्स में दी है इन्होंने उसके बाद जो यह लै उतनी पकड़ी नहीं है प्लेयर इंपोर्टेंट है अगर आप रिस्क लिएना चाते हैं तो यह स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राइक कर सकते हैं विकास कंडोलाइट डीसेंट खेल रहे हैं चालिस ब्यालिस बारा चोववन तो लगवग चालिस पॉइंट ओन एवरेज दे रहे हैं तो ट्राइ किये जा सकते हैं स्मॉल लीग हो या चाहिए ग्रैंड लीग हो इंपोर्टन प्लेयर की बात करें स्मॉल लीग के लिए काफी इंपोर्टन रहेंगे बैंगलूरू बुल्स के लिए इस मैच में होने वाला है 20,000 रुपे का फ्री गिववे डेली विजन 11 आपको फ्री गिववे दे रही है लीडर बोर्ट भी चल रहा है न्यू फीचर भी आ चुका है head to head fantasy का और यहाँ पर कोई GST भी नहीं लगती है deposit पे तो अगर आपको विजन 11 आप नहीं है तो डाउनलोड कर लो लिंक आपको description है मिल जाएगा fortune refer code है इसके तो डाउनलोड कर लेना आपको sinus bonus भी मिल जाएगा बात कर लेते है पतना pirates की तो 10 में से 5 मुकावले जीती है और अभी 7 वे position पर हैं तो दोनों टीम्स के लिए match काफी important है क्योंकि एक 7 वे पर है एक 8 वे position पर है किशन दुली यहाँ पर right corner खेलते हैं प्लेयर अच्छे है बासर पॉइंट 104-135 तो यहाँ पर इनका यह सीजन न अच्छा जा रहा है small league के लिए captain wise captain की भी choice रहते हैं अंकित की बात करें left corner खेल रहे है starting अच्छी हुई थी पिच्चान में 140 फिर कुछ match अच्छे नहीं गए लेकिन पिछले कुछ magic से लेब पकड़ लिया है 45-82 और 109 तो एक अच्छे पे कराएगी small league में आप इने grand league में captain wise captain भी try कर सकते हैं फिर यहाँ पर आएंगे नीरच कुमार right cover खेलते हैं अब नीरच कुमार का scene क्या है जब चलते हैं तो बहुत points देते हैं मनीश की बात करें left cover पर खेलते हैं बहुत अच्छा सीजन नहीं रहा है इनका तो only for grand league small league में रिस्की रहेंगे सुदाकर M की बात करें अच्छा खिलाड़ी अच्छा रेडर है 66 होगे 31 होगे 72, 38 तो अपने दिन पर अच्छे points दे जाते हैं तो सुदाकर या मन्जीत में से एक रख सकते हो last match सुदाकर जो है वो 66 points देकर आ रहे है यहाँ पर अगर हम बात करें मन्जीत की मन्जीत का इस सीजन ठीक ठाकी रहा है पहले में 33 और फिर यहाँ एक बीच में 360 आए थे बीच में 2 match काफी अच्छे गए यहाँ पर 86 और 116 लेकिन last match में 21 तो आप इन में से आपको एक रखना होगा most probably या फिर विकास कंडोला और इन दोनों में से तो सुदाकर है मुए ज़्यादा चिपिक नसर आ रही है सशिन की बात करें main raider है और best choice रहेगी इस match के लिए captain की भी या vice captain की हो जाते है पटना पाइरेट से बात करते है small league और grand league प्रिस प्लेयर को आपको captain करना चाहिए सचिन तवर देखो grand league को best choice captain है इस match की किशन धुल भी अच्छी पिक है भरत या सोरवनांदल ये चार खिलाड़ी है जिनको small league और grand league को captain wise captain अपने try कर सकते हैं बात करते है winner prediction की दोनों टीम अगर देखें तो 7 और 8 वे स्थान पर है दो ही points से आगे है पटना तो बैंगलोरो बॉल्स कमबाक कर सकती है लेकिन जिस तरीके का इस season चल रहा है मुझे लगता है on papers जो है वो बैंगलोरो बॉल्स ट्रॉंग है लेकिन उतनी अच्छी performance आने रही है और कहीना कहीं पटना जो है as a team अच्छा खेल रही है तो मुझे लगता है ये वाला match जो है पटना win कर सकती है आपको क्या लगता है comment करके अपनी राइज जरूरू पताईएगा चलिए अप create करते है अपनी small league और grand league की teams तो defense section में काफी अच्छी option है किशन धुल को मैंने लिया है सुरम नांदल को लिया है सुरजीत को मैंने रखा है सुरजीत की जगा अगर आप risk लेना चाहें तो नीरज को भी रख सकते हैं लेकिन मैंने सुरजीत को रखा है यहाँ पर option जो है अमन काफी अच्छी option है नीरज इनमें से आप एक को रख सकते हैं विशाल को selection की काफी कम है तो grand league में try कर सकते हैं और round section मैंने अंकित को लिया है नीरज नरवाल और मनीज धूल की अच्छी performance नहीं रही है बट फिर भी try करना चाहते हो तो नीरज नरवाल को try कर सकते हैं रेडिंग में बात करें तो सचिन तवर को मैंने रखा भरत को रखा है अब एक option बचता है option काफी सारे है एम सुदाकर है, मंचीत है, विकास गंडोला है या नीरज आप, इन में से किसी एक को रख सकते है मैंने अभी के लिए एम सुदाकर को अपनी टीम में रखा है तो यह बन जाती है हमारी small league की टीम final team आपको टेलिग्राम पर मिल जाएगी जिसका link description में है बात करते है, captain, wise captain की captain जो obvious है, मैंने आपर सचिन तवर को किया है wise captain भरत का option है यहाँ पर अंकित है, किशन दुल है सोरम नांदल है, सो काफी option है मैंने आपर किशन दुल को अपनी team का wise captain किया है, तो यह बन जाती है हमारी small league की team, बात करते है grand league teams की, सो दो चार teams create करी है आपके लिए team number 1 की बात करें तो पटना के favor हमें team बनाई है जिसमें हमने सचिन तवर को captain किया है wise captain जो हमने अंकित को किया हुआ है team 2 की अगर हम बात करें, team 2 में हमने किशन दुल को captain करके सचिन तवर को wise captain किया हुआ है team 3 की बात करें, तो यह हमने बैंगलूरू बूल्स के favor में बनाई है तो सौरम नांदल को captain किया है और सुर्जी सिंग को wise captain किया हुआ है last team जो हमारी है वो again बैंगलूरू बूल्स के favor में है अगर close contest होता है तो भरत को captain किया और सचिन तवर को wise captain किया हुआ है आप इसी तरीके से multiple teams create कर सकते है और किसी एक player को भी multiple teams में captain wise captain try कर सकते है उमीद करता हूँ यह video आपको पसंद आई है पसंद आई है तो like करो, share करो, comment करके बताओ आपके इसाफसे best choice captain wise captain कौन होने वाली है साथ के साथ YouTube channel को subscribe करके bell icon दबा दीजे जैसे वीडियो आएगी आपको notification मिल जाएगी All the best guys